ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड, जिसमें आपको क्या करना है, divide the following written in Devanagari script. Devanagari script में आपके पास क्वेश्चन राइट किया हुआ है, इसे आपको क्या करना है, डिवाइड करना है। तो इसके सॉल्यूशन पे देख लीजिए आपको किस टाइप से इसे डिवाइड करना है। हमें क्या करेंगे बच्चे, हम इसे मैथमेटिक फॉर्म में लिख लेंगे। जैसे ये सिक्स है, ये एट है, ये फोर है और ये वन है, ये वन है। तो सिक्स एटी फोर को इलेवन से डिवाइड करना है। तो इलेवन हमने यहाँ रखा, सिक्स एटी फोर हमने यहाँ रखा। इलेवन सिक्स जा सिक्सटी सिक्स, एट में से सिक्स गए हमारे पास रह गए टू, सिक्स में से सिक्स गए रह गए जीरो, ऊपर से आ गया फोर। अब इलेवन टू ज़ा कितना होता है, ट्वेंटी टू। अब फोर में से टू को कट किया तो कितना आ गया टू, और इधर टू में से टू को कट किया तो कितना आ गया ज़ीरो। अब हमें इसे क्या करेंगे, देवनागरी स्क्रिप्ट में चेंज करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे इलेवन है तो यहाँ पे हम इलेवन लिखेंगे। ये हमारे पास सिक्स एट फोर, तो हमने सिक्स एट फोर लिखा। इधर वाली साइड हमारे पास सिक्सटी टू आया है तो हम इधर क्या करेंगे, सिक्स और टू यहाँ पे लिखेंगे। ओके, सो अब हम क्या करेंगे, इसमें हम इसको और चेंज कर सकते हैं। कैसे, तो देखिए बच्चे, इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले हम यहाँ पे मैं आपको वर्ड्स जो है वो आप इसको किस टाइप से राइट कर सकते हो, ऐसे राइट करेंगे। सबसे पहले आप डिवाइड बनाएंगे। इधर वाली साइड हमारे पास इलेवन है तो इलेवन आपको पता है ऐसे राइट लेफ्ट साइड में आपका फेस ये बन के राउंड शेप और इस टाइप से इलेवन लिखा जाता है। बीच में अब अब यहाँ पे आपके पास सिक्स, तो सिक्स आपको पता है किस टाइप से लिखा जाता है, थ्री का अपोजिट होता है सिक्स। फिर उसके बाद एट है तो एट हम इस टाइप से लिखते हैं एट। उसके बाद लास्ट में आ जाएगा आपके पास फोर, तो फोर को हम इस टाइप से अपोजिट घुमा देते हैं, तो ये हो गया आपके पास फोर। ओके, सो अब हम क्या करेंगे, अगर आपको क्लियर नहीं हुआ तो फिर फिर से बना देती हूँ मैं इसको सिक्स, उसके बाद सिक्स, उसके बाद आपको लिखना है एट, उसके बाद आपको लिखना है फोर। ओके, अब यहाँ पे हमारे पास सिक्स आया था, सिक्स पे क्या आ गया आपके पास सिक्सटी सिक्स। अब आप इसको सब्ट्रैक्ट कर लीजिए, तो ये एट था है ना, आपके पास ये था एट, इस एट में से इस सिक्स को सब्ट्रैक्ट करना है, तो एट में से सिक्स गए, टू रह गए आपके पास, और यहाँ पे सिक्स में से सिक्स को कट किया तो ज़ीरो रह गया। अब ऊपर से क्या आया आपके पास, ऊपर से आ गया आपके पास फोर। अब आपको पता है कि इलेवन के टेबल में ट्वेंटी फोर कितने नंबर पे आता है, आता ही नहीं है, तो इलेवन टू ज़ा, इलेवन टू ज़ा आपने ट्वेंटी टू लिखा, फोर में से टू कट किया तो कितना रह गया आपके पास, टू ही रह गया। ओके, सो इस टाइप से हम क्या बोल सकते हैं, इस टाइप से हम ये बोल सकते हैं कि ये आपका क्या हो गया बच्चे, इधर वाली साइड वाला जो ये पार्ट है, इधर वाला जो पार्ट है, ये आपका क्या हो गया, ये हो गया आपका क्विटिटेंट क्यू, और लास्ट में जो बच गया ये क्या आपका आर, रिमाइंडर। ओके, सो इधर वाला क्या आपका डिवी-, डिवीज़र और बीच वाला जो है ये क्या है आपका डिविडेंट, ये हो गया आपका dividend. Okay, so I hope आपको ये डिवाइड अच्छे से समझ आ गया होगा। सो स्टूडेंट, इस डिवाइड के बाद हम ये आप कंप्लीट कर लीजिए। इसके क्वेश्चन आप देख सकते हैं, यहाँ पे टोटल क्वेश्चन है आपके पास, टोटल क्वेश्चन आपके पास यहाँ पे फाइव, ठीक है। आपको ये टेन क्वेश्चन तक करने हैं, यहाँ तक टेन क्वेश्चन करने हैं, उसके बाद ये फाइव क्वेश्चन करने हैं। और इसके जो वर्ड्स प्रॉब्लम, वर्ड प्रॉब्लम वाले क्वेश्चन है वो हम अपनी कल की क्लास में करेंगे। Okay student, thank you.